नमस्का, DNX वास्तु जोतिश कारिक्रम में आप सभी का स्वागत है आज हमारे साथ है पंडित देवनारायन शर्मजी पिछले एपिसोड में हमने जानना था कि वास्तु सास्त्र के अनुसा सीड़ी बनाते वक्त कौन-कौन सी सवधानिया दखनी चाहेंगे आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि शिडियों की संख्या विश्याम होती है बनकि खिड़की और दर्वाजे की सम ऐसा क्यों हाँ आपने बड़ा सुन्दर सवाल आज पूछा कि सम और विसम का क्या संबंध है वास्तु सास्त्र से अब आप सब देखते हैं कि वास्तु सास्त्र में हर जगह किड़की दर्वाजे और वेंटिलेटर उसके साथ साथ कालम की संख्या यह सारी की सारी सम रखी संख्या मतल्ट जिसमें दो का भाग चला जाता है he one number मुलते हैं उसको एंगलिसमें जिसमें दो का डिवाइड हो सकता है दो चार 6,8 10 यह संख्या माने जाते हैं जबकि विसम संख्या वह है एक तीर पांत साथ नौ जिसमें दो का भाग नहीं होता और नंबर जिसको हम बोलते हैं तो सम संख्या को पूर्ण अंक माना गया है इसलिए वास्तु सास्त्र में जब हम खिड़की लगाते हैं तो देखते हैं कि कि फ्लोर वाइस हर फ्लोर में सीड़ी की संख्या छे आठ दस मतलब सम होनी चीए दरवाजों की संख्या भी दो चार छे आठ दस मतलब सम होनी चीए वैसी हम वेटिलेटर लगाते समय उसका ध्यान रखते हैं लेकिन सीड़ी में हम क्यों विसम हो जाते हैं क्या है सीड़ी के लिए क्यों रिश्यमुलियों ने विसम का तो आईए इसको हम समझते हैं कि जब भी हम अपना पैर आगे बढ़ाते हैं कभी भी कोई भी वेक्ति जब पैदल चलता है तो उसका राइड लेक डाहिना पैर अपने आ तो उसका दप्षिंक दाइना जो पैर है वो पहले आगे बरता है तो जब भी हम सिड़ी में चड़ेंगे तो अगर हमारी सिड़ी विसम होगी तो हम दाइने से चड़ेंगे और विसम संख्या है तो दाइने पैर में ही हम next floor में पहुचेंगे इसके विपरीत अगर हम सिड़ी की संख्या सम होगी 16, 18, 20 होगी तो जब भी हम सिड़ी में चड़ना शुरू करेंगे एक floor से दूसरे floor में तो हमारा बाया जो पैर है left जो ले गए उस पे हम उस floor पे प्रवेस करेंगे तो अब यह left और right का क्या चक्कर है बाया और दाया का चक्कर क्या है तो यह आख अक्सर देखिए कि जब फेरे पड़ते हैं साधी जब होती है फेरे पड़ते हैं तो वधू से साधी का जो कार्य कराया जाता है तो दाइने पैर से सारे मंगल कार्य को किये जाते हैं पहला यह शुबता का प्रतीक माना गया है तीसरा जब ग्रे प्रवेश होता है जब वहु जब घर के अंदर आती है तब भी मुख्य द्वार में जब हम पानी डालते हैं और बहु जब घर के अंदर प्रवेश करती है उस समय भी दाहिने पैर से उसका पैर को आगे बढाया जाता है तो कहीं न कहीं हमारे सनातन धर्म में दाहिने पैर को सुबता का पवित्रता का प्रतीक माना गया है इसलिए सीडी में हम विसम रखते हैं बाकी चीज़ों को हम सम रखते हैं दूसरी और बात है कि जब हम अच्छा इसमें एक और चीज़ आती है कि लोगों को कंफ्यूजन रखता है कि अगर मालो तीन फ्लोर हैं तो उसकी गिंती कैसे करें कि तीनों फ्लोर को मिसम करें या अलग-अलग फ्लोर में तो मैं हमारे बस्तु के जागरूप aos को मैं बताना चाहूंगा कि विसम संध्या की गर्णा फ्लोर टूफ लूर करना है एक ही फ्लोर की गर्णा करनी है ग्रांग फ्लोर से फ्लोर ये विसम होनी चीए फ्लोर से सेकंड फ्लोर की सीड़ी ये विसम होनी चीए सेकंड फ्लोर से थर्ड फ्लोर की सीड़ी भी विसम होनी चीए तो ये सम और विसम का स्थान है और जब हम सीड़ी में चड़ें तो चीड़ी में चड़ते समय क्लाक्वाइस बनाएं दाहिने हाथ में रेलिंग रहें और जब हम चड़ें तो रेलिंग पकड़के दाहिने हाथ से दूसरे फ्लोर में चड़ें यह क्यों कहा गया है कि क्लाक्वाइस क्यों होना चाहिए आप देखेंगे कि जब भी आप मंदिर में चड़ते हैं अगर आप मंदिर जो पहाड़ों के उपर स्नीत है तो जब भी आप तो जड़ से ज्याधा बल आपको लगता है उतरते सेंदे utions से दोड़ते वे उतर जाएगे कि अगर सिड़ ही बाय हाथ के तरफ बहुं रही है तो बाय हाथ मेंimated मुझरी रहे रहा हाथ हमारा मझबूत नहीं माना जाता हमारा जो दाइणा हांथ है वह उसको प्रगतीं ने जादा मझबूत बना बनाया हुआ है तो जब भी हम सीली में चड़ेंगे तो सीली में चलते समय तीन लोगों का विसेज ध्यान रखा गया है छोटे बच्चे जो ग्मजोर होते हैं वो महिला प्रेगनेंटक महिला वह जो कमजूर होती है वह जो बुजर्ब लोग हैं वह कमजूर माने जाते हैं तो उनको ज्यादा ध्यान में रखते हुए सीड़ी को गड़ी की दिशा में बनाने का विधान है एक और चीज आप विसेज ध्यान रखें सीड़ी बनाते समय उसके टपे में ऐसा कोई भी मटेरियन ना लगा है जो स्लीपरी हो अक्सर मैं कहता हूँ कि जिसमें पानी गिरने से वह स्लिप कर सकता है क्योंकि सीड़ी में एक्सीडेंट की संभावना जादा हो सकती है इसलिए सीड़ी बनाते समय उन मटेरियल का निसेद है जिसमें आप के स्लिप को करके गिरने की संभावना जादा है